नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आलोक और आज के वीडियो में बताऊंगा इमेज साइज़ किस तरह से कम कर सकते हो और mobile से ही किसी ऑफिशियल साइट पे आप उसको अपलोड कर सकते हो। ये एप्लीकेशन mobile में आपको डाउनलोड करना है, उसका प्रोसेस है, उसका यूज़ क्या है, मैं आपको सारा इस वीडियो में बताऊंगा। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है, यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, mere channel को सब्सक्राइब करना। Thank you. तो चलिए दोस्तों, अब प्ले स्टोर में जाना है, प्ले स्टोर ओपन करना है यहाँ पे। अब प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे टाइप करना है डी कॉम्प, जो एप्लीकेशन का नाम है जिसमें हम photo का साइज़ कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ पे डी कॉम्प टाइप करना है, डी सी ओ एम। अब आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे ही ये एप्लीकेशन ओपन करूँगा यहाँ पे इंस्टॉल करने के लिए ऑप्शन आएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे लिख के आ रहा है इंस्टॉल। अब यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए ये इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ी देर में ये खुल जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद बहुत ही छोटा ऐप है, 3.20 MB का है, तो ऐप भी ज़्यादा बड़ा नहीं है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको इंस्टॉल करने में, तुरंत इंस्टॉल हो जाता है। अब आप देख सकते हो यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे आ गया है ओपन, इसको ओपन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आप देखिए दूसरा जो सिंबल है यहाँ पे, ये गैलरी का सिंबल है जहाँ पे आपका photo स्टोर रहता है। आपको जो भी photo size adjust करना है, कम ज़्यादा करना है, उसके लिए ये गैलरी का सिंबल पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैं इस पे क्लिक करता हूँ। अब आप देख सकते हो आपका गैलरी ओपन हो चुका है। अब मुझे इसमें से photo, जो भी photo आपको सेलेक्ट करना है, चलिए मैं इसमें से एक कोई photo ले लेता हूँ, जैसे कि ये photo है। अब आप देख सकते हो यहाँ पे इसको मैं ये वाले photo को टिक किया है, यानी क्लिक किया है, इसको सेलेक्ट किया है। अब सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पे आपको इसको सेलेक्ट करने के बाद इसको यहाँ पे ऐड करना है, ये ऐड का है, यहाँ पे क्लिक करना है आपको। ये क्लिक करेंगे। अब आप देख लीजिए यहाँ पे ये जो यहाँ से ही जो photo का जो image है उसका साइज़ कम ज़्यादा होता है। अब ये देखिए मैंने इसको पहले यहाँ पे था, अब इसको मैंने फिंगर से आगे पीछे अगर करेंगे तो साइज़ कम ज़्यादा हो जाएगा। अब दोस्तों इसके लिए एक चीज़ और है जो बताना मैं भूल गया, अब आपको बताता हूँ कि आपको सबसे पहले ये फ़ोटो का साइज़ पता होना चाहिए कि फ़ोटो का साइज़ कितना है। सपोज 200 KB का है, आपको 100 KB के नीचे करना है किसी भी file को अपलोड करने के लिए, वो वहाँ पे 100 KB से कम चाहिए, तो आपको पहले देखना है कि इसका साइज़ क्या है। यदि ऑलरेडी 100 KB से कम है तो ज़रूरत ही नहीं है। अगर वो 200 KB है या 250 KB है, 220 KB है, तो पहले उसका साइज़ आपको एक बार देख लेना है, उस हिसाब से आपको adjust करने में ईजी होगा। तो चलिए मैं बैक जा कर के गैलरी में जा कर के आपको ये भी बता देता हूँ कि उसका एक्चुअल image size कैसे पता करते हैं। अब इसका एक्चुअल image size कहाँ पे लिखा रहता है उसके लिए मैं बताता हूँ आपको। राइट साइड में यहाँ पे देखिए ये, ये थ्री डॉट है, यहाँ पे देखिए इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे एक्चुअल image size आपको दिख जाएगा, क्लिक कीजिए, जैसे मैं अभी क्लिक करता हूँ और यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे डिटेल्स लिख के आ रहा है, उस पर क्लिक करना है। अब आप देख लीजिए यहाँ पे ये लिख के आ रहा है, इस जगह पे 167.22 KB ये एक्चुअल साइज़ है, यानी कि ये 167.22 KB है, 100 से ज़्यादा है। मुझे 100 KB के नीचे का image size बनाना है, फिर मैं अपलोड कर सकता हूँ। यह ऐसा requirement रहेगा तो आपको इसको 100 से कम करना है। चलिए आगे का प्रोसेस बताता हूँ कैसे कम करेंगे। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ कि 167 KB का ये जो image है उसको हम 100 के नीचे कैसे करेंगे। बहुत ही सरल तरीका है, डायरेक्टली क्लिक करना है, ये वाला image सेलेक्ट करना है मुझे और यहाँ पे ऐड कर देना है। अब, अब आप यहाँ पे देख सकते हो ये लाइनिंग यहाँ तक जो है इसको मैं खींच के इस तरफ, इस तरफ पीछे के तरफ करूँगा, पीछे कर दिया। अब डायरेक्टली ये यहाँ पे जो स्टार्ट लिखा है इस पे क्लिक करना है। इस तरह से आप देख सकते हो यहाँ पे आपने देखा 167 KB का ये है और ये 167 KB का image छोटा हो गया, कितना हो गया अभी ये 59 KB हो गया जो यहाँ पे लिखा हुआ है। तो दोस्तों अब ये आप जहाँ पे आपको लिखा हुआ आता है कि प्लीज़ अपलोड file size और image size और photo size बिलो 100 KB, वहाँ पे आप ये अपलोड कर सकते हो इजीली। तो अपने mobile से ही आपने photo इसी तरह से कम कर लिया। अब आपको बताऊंगा कि आप image size बढ़ा कैसे सकते हो। अब उसको सपोज़ 167 है, उसको बढ़ाना है यानी मोर देन 200 करना है, तो ये जो ब्लैक वाला लाइनिंग है इसको मैं खींच करके आगे की तरफ यानी कि इधर राइट साइड में इस साइड इधर करूँगा।
इस साइड आगे की तरफ बढ़ाऊंगा। तो चलिए मैं करके देखता हूँ। अब ये स्टार्ट पे वापस से क्लिक करता हूँ मैं। अब आप देख सकते हो ये image size यहाँ पे क्या दिखा रहा है, 252 KB, यानी मोर देन 200 KB, यानी 200 KB से ज़्यादा हो गया। तो इस तरह आप बढ़ा भी सकते हो, साइज़ कम किया आपने image का, ज़्यादा किया, दोनों प्रोसेस देख लिया। एक चीज़ और बताऊंगा, जैसे अब मैं कोई भी 4-5 image एक साथ ले लेता हूं जिसका साइज़ मुझे कम करना है। चलिए मैं अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेता हूं। जैसे एक ये है, ये है, ये है, ये है और ये है। ये 4-5 image मैंने एक साथ सेलेक्ट कर लिया है दोस्तों। और यहाँ पे वापस से स्टार्ट पे क्लिक करूँगा। अब आप देख सकते हो एक साथ सारा image अब हो गया। ये, ये देखिए जो फर्स्ट वाला है ये 15 KB हो गया, यानी लेस देन 100 हो गया। ये आप देख सकते हो 31 KB हो गया, लेस देन 100 हो गया। उससे नीचे वाले देखिए 47 KB हो गया, जो कि 110 KB का है। और ये आप देख सकते हो जो कि 308 KB का है, 80 KB हो गया। तो इसी तरह से दोस्तों आप किसी भी image size को कम ज़्यादा कर सकते हो। और जो भी है ये image, ये सारा का इमे-, सारा image आपको ये डी कॉम जो एप्लीकेशन है उसमें स्टोर हो जाता है। आप इजीली वहाँ से इसको शेयर कर सकते हो। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, देख लीजिए मैंने अभी जो जो image किया है सारा image यहाँ पे देखिए, ये, ये सारा image यहाँ पे स्टोर हो गया। इसमें से कोई भी image आपको अगर डायरेक्टली सेंड करना है तो शेयर का जो ये सिंबल है यहाँ पे देखिए शेयर का सिंबल है, ये सिंबल पे आप क्लिक करके इसको आसानी से सेंड कर सकते हो।